मेडम ये Motor Vehicle Act 1988 में तैयार हुआ था उसको अब 30 साल पुरे हुए है इसका आउचित्य भी कम हुआ है विशेश रुप से RTO से जुड़े मामले नागरिकों के लिए काफी असुविदा और सेवा में देरी और गुणवत्तों की भी कमी है और सबसे महतोपुना बात मेडम ये है कि हमारे देश में हर साल 5,00,000 एक्सिडेंट होते हैं और 1,500,000 लोगों की मौत होती है और दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सिडेंट्स और मौते हमारे देश में होती है ड्राइविंग लाइसन्स से लेकर ट्राफिक नीमों तक एक दुर्भाग्य से ये स्थिति दिखती है कि कानून के प्रतिस सन्मान भी नहीं और डर भी नहीं ऐसी स्थिति है माडम महदया आमने इसके ओपर काफी अध्यान करके वर्ल्дел में जो विशेश रुप से अमरीका है, UK है, कैनला है काफी देशों का वर्ल्ड बैंक के समयोग से अध्यान करके हमने इसके ओपर एक पैरलल एक्ट त तैयर किया था पर इसके बारे में राज्य सरकार को भी काफी कुछ काइना था और राज्य सरकार को भी विश्वास में लेकर आगे जाना था और इसलिए हमने राज्यस्थान के ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर यूनुस खान इनके अध्यक्षता में एक जीओम का गठन किया इसमें 18 राज्य के ट्रांस्पोर्ट मंत्री थे और 10 राज्यतिक पार्टियों से उनका संबंद था और इन्होंने कम से कम 6-7 मिटिंगे की और पूरे राज्यो सरकार मंत्रियों ने इसका अध्यान करके इन्होंने मुझे अपना बील जो है उनका रिकमेंडेशन के साथ दिया मैं उन ट्रांस्पोर्ट मिंत्रियों को और युनुस खान जी को विशेज रूप से धन्यवाद देता हूँ बाद में ये संश्यदन बील अगस 2016 में लोकसभा में प्रस्तुत हुआ पर उस समय ये निरने हुआ कि ये स्टेंडिंग समीटी के पास जाएगा और फरवरी 17 में ये बील अपने प्रावधानों के साथ स्टेंडिंग कमिटी के साथ सार ने गया मैं विशेश रूप से इस समीटी के अध्यक्ष मुकुल राई जी और उनके सबी सद्विसों को बहुत बहुत आभार वेक्ता करता हूँ धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने जितने रिक्मेंडेशन दिये लगभग हमने सब रिक्मेंडेशन को स्विकार किया समीती के ज्यादा तर क्लॉजेश जो थे मोटे तोर पर सहमती उनने वेक्ते की और बहुत मोले सुजाओ दिये हैं और तत्वा हमने सोला खंडों में संचधन लाए हैं हम तेरा खंडों पर समीती के शिफार्वस बर कारवे करने के लिए नियू में बदलाव भी लाएंगे के बल तीन क्लॉज पर जो समीती सहमत है पर उनका कहना जैसे ई-गवर्नस राज्यों में आना चाहिए तो समीती ने का कि यह राज्यों पर छोड़ दीजिए पर स्विकर महोदया अगर राज्यों पर छोड़ देंगे तो राइविंग लाइसंस से लेकर संपूर्ण सिस्टम को जब तक कॉम्पूराइज ने करेंगे ट्रांस्परेंट ने करेंगे तब तक यह मैंडिटरी करना होगा अधरवेज उसके सिवाल लोगों को सुविधा ने बिल पाएगी और इसलिए हमने का कि यह राज्यों पर छोड़ने के बज़ा है हम लगे तो मदद करेंगे पर यह हमने उसके उपर उनकी बात को स्विकार भी किया है और यह इसको करने के बारे में जिरने भी किया है इसमें से गाडियों के बारे में उनने एक सुझाव दिया था कि हर गाड़ी को ट्रक में रखकर नही गाड़ी को Arto Office में ले जाना पड़ता था फिर अपर इसका रिश्चन होता था केशन केवल होगा और मंजूरी मिलेगी ताकि इससे तकलिफ में अधरवाई इससे आम आत्मियों को तकलिफ कोई मतलब ने इसमें यह भी बात हमने की है यह बिल कॉपरिट्व फेडलिजम और मैक्सिमम गवर्नांस एड मिनिमम गवर्मेंट के सिद्धानतों में ध्यान में माड़ मुझे कभी-कभी बड़ा दूख होता है कि पूरे वर्ल्ड में सबसे आसानी से लाइसंस देश में मिलता है उस देश का नाम हिंदुस्तान है और यह अच्छी बात नहीं है और एक व्यक्ति चार राज्यों में लाइसंस लेता है और एक जगह सरेंडर करता है दू कोई इसके बारे में किसी प्रकार का दूजाईश है मेडम यह जो आक्सिएंट हो रहे है इसमें 30% लाइसंस बोगस है ऐसा एक सर्वे में आया है और इसलिए हम लोगों के जान बचाना चाहते है और इसलिए फरजी लाइसंस इसमें बंद होंगे और इसलिए मैक्जिमम ग अगर उसको ड्राइविंग लाइसंस नहीं दिया तो अर्टियो पर इसलिए पर जब आपको उसकी फाइनल्स जब लाइसंस मिलेगा तो नेता हो अभी नेता हो पत्रकार हो मंत्री हो अब उसको जाना ही पड़ेगा और कॉम्पुटर वो पूरी तरह से परिक्षा लेगा और कॉम्पुटर का ग्रीन सिगनल उसको पास करेगा तब उसको वो जानकारी ओफिस में जाएगी अर्टियो तीन दिन के अंदर अगर उसको ड्राइविंग लाइसंन नहीं दिया तो अर्टियो पर कारवाई होगी कि क्यो नहीं दिया तो इतना ट्रांस्परंट सिस्टेम इसमें है अभी 28 इस ट्राइनिंग सेंटर हमने शुरू किये है और आने वाले समय में एक सेंटर के बीचे एक करोड की ग्रैंट दे कर विशेशुफ से ट्राइबल और बैकवर्ड एरिया में हम इसको शुरू करेंगे ड्राइविंग ट्रेनिंग इस्टिटूट ताकि दे पुरा परिवार उसमें पढ़ाता तब से मैं इसके बारे में बहुत सब्वेदन्शिल हूँ हमारे पूर्वा सेकेटरियर उनका लड़का चला गया और रोज की घटना होती है और हम लोग कुशिश कर रहें कि इसमें 786 हमने ब्लैक स्पोट अडेंटिफी किया उसको हम पुर्मान या सदस्यों को भी आवान करूंगा कि यह जो एक्सिएंटल स्पोट्स है ब्लैक स्पोट्स है इसके इंप्रोमेंट का आप भी कॉंस्ट्यूंसी में आगरा करिए और मैं ये मैंने ये सुझाओ दिया है कि पार्लमेंट मेंबर जोगा उसके अध्यक्षता में ह पुर्ट भी देगी और वक्त आया तो अगर इसमें कुछ सुधार है तो भी सुझाओ भी देगी ताकि इसको हम लोग निश्चित रूप से आने वाले समय में कम से कम देड लाक मोते हो रही है तो मुझे लगता है कि कम से कम जब पास साल ये संसरत के पूरे होगे तो हम प होते ही और सब्वेदंशिल विक्ति को बहुत तकलिप देने वाली बात है इस बील में जो बाते उसमें राज्यों को अधिकार अमने दिये है और इगवर्नास मेंडिटरी किया है सिंप्लिपिकेशन है सरलीकरन किया है सड़क सुरक्षा को बढ़ावा दिया इंट्रिजन ट्राफिक सिस्टम अब कोई पोलीस के जरुवत ही नहीं पड़ेगी कैमेरा लगा हुआ है अगर मंत्री भी वाइलेशन करता है तो 24 गंटे गंदर घर में टिकट आ जाएगा तो कोई गुझाइस नहीं है तो सड़क सुरक्षा को बढ़ावा दिया है इसमें काफी बाते जो मैं डेटेल में आपको बताऊंगा जो बील में है परीवन विवस्ता में सुधार है और पोलुशन बड़ा कंसर्ण है माने वाले समय में इलेक्ट्रिक गाड़ी, इलेक्ट्रि के साथ कैबर में मीटिंग हुई और हमारे लोगों ने अब लिथियम आयन बेल सेल तुंडा है और उसके आदार पर हमारे स्टेट की जो दो लाग बसे से उसको कैसे कनवर्ट करना और तिकेट के दर आधे कैसे करना गरीब हो के लिए इसके ओपर सरकार काम कर रही है तो को जैसे कोई पुलिस अगर पकड़ता है तो हमने अठ्रा करोड भी के अप तैयर किया तो पुलिस बोलेगा तुमारा सर्टिपिकेट का है तो तुरन मुबाइल निकालो हमने पूरे आपके डॉकुमेंट्स को एक जग़ स्टोरेज किया लॉकर में आप वो जाकर उसके ओ पर अपना दबा और उसको दिखाओ ये ये कागद है तो पुलिस को आप दिखा सेकेंगे आपको साथ में ले जाने के जग़ता है इसमें थर्ड पार्टी इंशुरस के प्रावदावनों को सरलीकरन किया है लिटिगेशन में इसमें जो कॉम्पेंसेशन था वो हमने पचा लेंग्वेज में रोड सेप्टी के बारे में पाचवी चटवी वा साथी की क्लास में लेशन पढ़ाए जाए और इसके बारे में अवेरनेस पैदा करें हमारे काफी सेलिबरेटी है मंत्री है विधायक है पत्रकार है फिर अभिनेता है सब को हमने प्लेयर से अच्छे हम एक बहुत बड़ा कैमपेंड करने वाले है अटो माइल कंपनी को हमने काए वो भी कुछ कर रहे है ताकि हमारे में एक नेतृत वो में उनके जिले में उनकी कामें मैं उनसे अनुरूत करूंगा कि आप आपके यहाँ इसके लिए अवेरनेस में काम करें और हर एंपी यह संकल्प करें कि मेरे जिले में एक भी एक्सेट नहीं होगा ऐसा जिला में अपना करूंगा तो मुझे लगता है कि यह देश की इतियास में बहुत बड़ी बात होगी बाकी बहुत सी बाते इसमें अच्छी है मैं सनमानिय सदस्यों का अनुरूत करूंगा कि जो 10 पुलिट तो मैं सदस्यों से अनुरूत करूंगा कि अगर आज-के आज ही अगर यह मंजुर होगा ता कि मैं राज्यसभा में जाकर कि इसको इंपलिमेंट करने से हम हजारों लोगों की जान बचा सकेगे आज हम लोग हदबल है तो यह जल से जल अगर इंपलिमेंट होगा इस पर कारवाई होगी तो शायद भविश्य में कुछ लोग की जान हम बचा पाएंगे इसी बहुना से मैंने का फिर भी आप जितनी चर्चा करेंगे उतना आप करिए जितने सुजाओ देना उतना और इसको युनानिमिटी से एक मत से आप इसको मंजूर करिए ऐसा आवान करते हुए मैं इस बिल की चर्चा के प्रार्म करना चाहिए सब्सक्राइब करता हूं